अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। तो जनाब वो नोटिफिकेशन आ चुका है जिसका आप सबको बेसब्री से इंतज़ार था और आपकी सब क्यूरीज़ जो हैं इस वीडियो में रिज़ॉल्व होने जा रही हैं और मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन देने जा रही हूँ वो ऑथेंटिक है। एफपीएससी ने आज ही नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें उसने ये बताया है कि CSS 2022 के एग्ज़ाम्स कब होने जा रहे हैं, Screening Test कब होगा और Screening Test के हवाले से जितनी भी क्यूरीज़ हैं वो सब के सब उस नोटिफिकेशन में उन्होंने रिज़ॉल्व कर दी हैं। इन केस के वो नोटिफिकेशन आपकी नज़रों से ना गुजरा हो इसलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ ताकि आप लोगों की सारी क्यूरीज़ के जवाब आप लोगों को इस एक वीडियो के अंदर अंदर मिल जाएं। और क्यूरीज़ क्या हो सकती हैं ज़्यादा से ज़्यादा कि जी सिलेबस क्या होगा, ठीक है, मैथ्स के कितने सवाल होंगे, कितने परसेंट, और इंग्लिश के कितने होंगे, इस्लामियत के कितने होंगे। इसके अलावा इम्पोर्टेंट डेट्स यानी कि एग्ज़ाम होगा कब, Screening Test कब होगा, कितने परसेंट पासिंग रेशो है, इस तरह के सारे जो सवालात हैं वो मैं कवर करने जा रही हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो को लाजमी पूरा देखिएगा। स्क्रीन पे आप वो नोटिफिकेशन देख सकते हैं जो कि एफपीएससी ने जारी किया है और आप ये डेट भी देख सकते हैं कि ये नोटिफिकेशन आज ही जारी किया गया है, ठीक है। और ये एक ऑथेंटिक नोटिफिकेशन है, ऐसा नहीं है आप लोग सब पूछ रहे थे मुझसे कि जी सिलेबस क्या है, ये क्या है, वो क्या है, इसीलिए मैं ज़रा रिलक्टेंट थी जवाब देने के लिए क्योंकि अभी चीज़ें कंफर्म नहीं थी। तो ये जितनी भी वीडियोस डिफरेंट बनाई गई हैं डिफरेंट चैनल्स के थ्रू, उन सब पे आपने यकीन नहीं करना। आपने सिर्फ़ और सिर्फ एफपीएससी की तरफ से जो भी जारी करता नोटिफिकेशन है आपने हमेशा उसी चीज़ पर ही यकीन करना है, ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन पर ही यकीन करना है, ठीक है। अच्छा जी, तो चलते हैं डिटेल्स की तरफ। सबसे पहले इस नोटिफिकेशन में जो पहला पॉइंट है, बेसिकली यहाँ पर Screening Test को एमपीटी का नाम दिया गया है और एमपीटी की फुल फॉर्म जो है ये आपके सामने स्क्रीन पे हाजिर है। अच्छा जी, तो पहला पॉइंट ये है MPT will be effective from CSS CE 2022, यानी कि ये 2022 से ही इफ़ेक्टिव है, सही हो गया। अच्छा जी, उसके बाद मैंडेटरी है ये अपीयर होने के लिए एग्ज़ाम्स में, यानी कि ऐसा नहीं है कि आपकी मर्ज़ी है कि आपने देना है या नहीं देना या अगले साल देना है। अगर आपने 2022 में अपीयर होना है तो it is mandatory कि आप पहले क्वालिफाई करें Screening Test को, यानी कि एमपीटी को। अच्छा जी, फिर तीसरा सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जाता था कि क्या अगर हम Screening Test में फ़ेल हो जाते हैं तो क्या हमारा वो एक चांस ज़ाया हो गया है, CSS के जो तीन चांसेस होते हैं उसमें से एक चांस कम हो गया है? तो नहीं, ऐसा नहीं है। Screening Test आप चाहे जितने मर्ज़ी दें, हाँ एज ऑब्वियसली आपकी उस तरह से ज़्यादा हो जाएगी। मिसाल के तौर पे इस साल अगर क्लियर नहीं हुआ तो एक साल आप और आगे चले गए, ठीक है, फिर अगले साल नहीं हुआ मतलब इन केस अल्लाह ना करे, लेकिन चलें इन केस, ठीक है, तो आप दो साल आगे चले गए। मिसाल के तौर पे अगर आपकी एज ट्वेंटी फाइव थी, फिर आपकी ट्वेंटी सिक्स होगी, अब ट्वेंटी सेवन में आपका क्लियर हो गया, लेकिन आपके चांसेस तीनों के तीनों पड़े हुए हैं, चांस आपका कोई भी ज़ाया नहीं हुआ, सही है। वो सिर्फ और सिर्फ ये है कि जब आप फेल होते हैं स्क्रीनिंग में तो आप एग्ज़ाम में नहीं बैठ सकते, ठीक है, चांस आपका ज़ाया नहीं होगा। उसके बाद एमपीटी जो है 200 मार्क्स पर, 200 मार्क्स के एमसीक्यूज़ पर मुश्तमिल होगा, ठीक है जी, और हर एमसीक्यू का एक नंबर होगा, हाफ मार्क्स नहीं बल्कि एक नंबर होगा हर एमसीक्यू का। नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी जैसे कि होती है पीपीएससी और एफपीएससी के दूसरे पेपर्स में, तो पीपीएससी में ज़्यादातर होती है, तो नेगेटिव मार्किंग शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इसमें नहीं है, वरना तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव एक गलत जो आपने आंसर किया होता है उसके कट जाते हैं, सही जो आंसर्स होते हैं उसमें से, यानी कि सही वाले जो मार्क्स होते हैं उसमें से। उसके बाद ड्यूरेशन जो है वो टू हंड्रेड मिनट्स है, यानी कि एक एमसीक्यू को सोल्व करने के लिए आपके पास एक मिनट रहेगा। अगर पासिंग परसेंटेज की बात की जाए तो वो थर्टी थ्री है, यानी you have to score sixty six out of two hundred तभी आप क्वालिफाई कर पाएंगे। फिर है जनाब, ये एक अच्छा पॉइंट है कि आंसर की जो है वो अपलोड कर दी जाएगी सेम डे एग्ज़ाम के, जिस दिन एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम मतलब कि जिस दिन एमपीटी आपका होगा, Screening Test जिस दिन होगा, उसी दिन एफपीएससी की वेबसाइट पे की अपलोड कर दी जाएगी। की का क्या मतलब है, यानी कि उन एमसीक्यूज़ के जो आंसर्स हैं वो आंसर की आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी, ताकि आपको तो पता ही होगा उस दिन कि आप क्या करके आए हैं, तो आप मैच कर लीजिएगा आंसर, तो आपको पहले ही रिजल्ट से पता चल जाएगा कि फ़ेल होना है या पास होना है। उसके बाद एक candidates will be allowed to take carbon copy of answer sheet. अच्छा, इस पॉइंट की एक्सप्लेनेशन रिक्वायर्ड है, तो जैसे ही ये पॉइंट क्लियर होता है I will share on my channel as well. अच्छा जी, उसके बाद MPT will be a knowledge based test, यानी कि इसमें वही टिपिकल इंफॉर्मेशन नहीं रिक्वायर्ड होगी, बल्कि ये नॉलेज बेस्ड टेस्ट होगा। Score of MPT will be valid only for the same years CSS. अच्छा, अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि ऐसा नहीं है कि अगर आपने इस साल Screening Test पास कर लिया है और फिर आपका मूड नहीं बना एग्ज़ाम्स में अपीयर होने का, तो वही पास किया हुआ आप टेस्ट चाह रहे हैं कि आप अगले CSS 2023 में यूज़ कर लें, तो ऐसा नहीं होगा। अभी जो 2022 में आपने देना है स्क्रीनिंग, वो 2022 के ही CSS के रिटन एग्ज़ाम्स के लिए वैलिड होगा, ना कि अगले सालों के लिए। उसके बाद कट ऑफ डेट इसकी बिल्कुल उसी तरह से है जिस तरह से CSS की है, 31/12/2021, यानी कि इस डेट तक आपने 30 एज अपनी क्रॉस ना की हो। उसके बाद फ़ी जो है वो 500 रहेगी। आपको पता है कि CSS के रिटन एग्ज़ाम्स की फ़ी 2200 है और इसकी होगी 500, यानी कि अब आपको टोटल CSS में अप्लाई करने के लिए ही 2700 रिक्वायर होंगी। अच्छा जी, अब थोड़ी डिटेल्स देख लेते हैं सिलेबस के बारे में।
तो आ, सबसे पहले इस्लामियत जो है वो ट्वेंटी मार्क्स का होगा। इस्लामियत में से जो एम सी क्यूज़ आएंगे वो ट्वेंटी मार्क्स पे कॉम्प्राइज़ करेंगे। और जो जो नॉन मुस्लिम्स हैं उनके लिए सिविक्स है और एथिक्स हैं। उर्दू में से भी बीस नंबर के आएंगे एम सी क्यूज़। इंग्लिश के पचास इन्होंने रखे हैं और उसमें क्या क्या आएगा, वोकेबलरी आएगी, ग्रामर यूजेज, कॉम्प्रीहेंशन, और अगर जनरल एबिलिटीज़ की बात की जाए तो basic arithmetic, algebra and geometry, यानी कि मैथमेटिक्स जो है वो logical problem solving and analytical abilities, mental abilities, यानी कि ये हो गए ना इंटेलिजेंस वाले सवाल, ये जो बड़े मज़े के होते हैं। खैर, तो ये टोटल होगा सिक्सटी मार्क्स का ये वाला पोर्शन। और अगर जनरल नॉलेज की बात की जाए ओवरऑल तो वो फिफ्टी मार्क्स का होगा। और जनरल नॉलेज के अंदर क्या क्या आता है, एवरीडे साइंस, यानी कि इन्होंने साइंस के पोर्शन को अलग कर दिया हुआ है, जनरल साइंस एंड एबिलिटी है ना, तो एबिलिटी ऊपर कर दिया उन्होंने सेकंड पोर्शन में, और थर्ड पोर्शन में इन्होंने कर दिया है सेकंड नहीं सॉरी ये तो फोर्थ पोर्शन बनता है ना, हाँ अच्छा, तो फिफ्थ पोर्शन में इन्होंने साइंस रखी है, साथ में करंट अफेयर्स और पाकिस्तान अफेयर्स, ठीक है। इस तरह से इन्होंने इसकी डिवीजन की है। और जनरल नॉलेज में फिर ज़ाहिर है कुछ भी कुछ भी पूछा जा सकता है, इसकी तो कोई लिमिट ही नहीं होती जनरल नॉलेज की। तो बस अब इसके लिए यही है कि आप अपनी होलिस्टिक नॉलेज को इंक्रीज़ करें, तभी ये एग्ज़ाम जो है वो एस कर सकेंगे आप। और उसके बाद एलिजिबिलिटी देख लेते हैं। All graduates having at least second division in bachelor's degree and between the age of 21 to 30 years on the cutoff date 31st December 2021 are eligible to apply. तो ये सेम क्राइटेरिया है जो कि CSS रिटन एग्ज़ाम के लिए है, ये आप देख लीजिएगा। अब बात करते हैं सबसे इम्पोर्टेंट डेट्स की। तो एडवर्टीज़मेंट आएगी फोर्टीन्थ नवंबर को, और ये ऑब्वियसली ये जो एडवर्टीज़मेंट है ये Screening Test के लिए है, और Screening Test के ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगी फोर्टीन से ही, और आप फिफ्टीन दिसंबर तक अप्लाई कर सकते हैं। फिर जो टेस्ट कंडक्ट होगा और जो आंसर की अपलोड होगी वो होगी बीस फरवरी को, यानी कि बीस फरवरी को आपका टेस्ट है Screening Test, जिसको ये एम पी टी बोल रहे हैं, ठीक है जी। और उसी दिन सेम डे ही इवनिंग तक वो कर देंगे की को अपलोड। देन रिज़ल्ट जो है वो आएगा सेवन्थ मार्च, यानी कि जल्दी आ जाएगा, ज़्यादा दिन नहीं लगाएंगे, तो सही है, गुड है। उसके बाद फॉर्म्स और डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो हैं वो कब जाएंगे टेस्ट क्वालिफायर्स के, वो जाएंगे एट्थ से ट्वेंटी फिफ्थ के दरमियान, यानी कि ये समझ लें कि अब रिटन की जो एग्ज़ाम वो जानी है ना रजिस्ट्रेशन, वो जानी है एट से लेकर ट्वेंटी फाइव तक, ट्वेंटी फाइव मार्च के दरमियान। उसके बाद मेन जो आपकी रिटन है जिसको मेंस कहा जाता है, और वो होंगे आपके तीस मई से। अच्छा, ये काफ़ी यानी कि लेट हो जाएंगे, तो मुझे लगता है कि ये आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ होनी चाहिए, क्योंकि एक तो टाइम मिल जाएगा तैयारी का, जिन लोगों के भी कुछ सिलेबस रहते हैं तो आ, लेकिन सिलेबस कवर करने से पहले पहले Screening Test की तैयारी पे अगर ज़ोर लगाया जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि स्क्रीनिंग पास होगा तो ही आप रिटन में ऑब्वियसली अपीयर हो सकेंगे। तो बेस्ट ऑफ लक सबको और अल्लाह ताला आप सबको कामयाब करे और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।